Hello friends, welcome to the official YouTube channel of MVJOBSOFFICIAL. Friends, आज हम DAY TO DAY HISTORY में लेकर उपस्थित हैं 2 जुलाई 2018 से रिलेटेड फैक्ट्स। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं कि 2 जुलाई 2018 अपने आप में कौन सा इतिहास समेटे हुए है। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी की। फ्रेंड्स, सन 1306 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना पर जब 2 जुलाई दो तेरह सौ छः में आक्रमण किया, तब यह दुर्ग कान्हड़ देव के भतीजे चौहान सरदार शीतल देव के अधिकार में था। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड कुछ और फैक्ट्स मैं बताना चाहूँगा कि अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत के खिलजी वंश का दूसरा शासक था। उसका साम्राज्य अफगानिस्तान से लेकर उत्तर मध्य भारत तक फैला था। इसके बाद इतना बड़ा भारतीय साम्राज्य अगले 300 सालों तक कोई भी शासक स्थापित नहीं कर पाया था। फ्रेंड्स, अब आते हैं आगे नेक्स्ट फैक्ट्स पे। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं 1940 में की। ब्रिटिश सरकार ने सुभाष चंद्र बोस को 2 जुलाई 1940 ईस्वी को विरोध भड़काने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया। फ्रेंड्स, मैं बताना चाहूँगा कि सुभाष चंद्र बोस जी नेताजी के नाम से भी जाने जाते हैं। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के अग्रणी नेता थे। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए उन्होंने जापान के सहयोग से आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था। फ्रेंड्स, ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि आज़ाद हिंद फौज किसने बनाया था, तो आज़ाद हिंद फौज सुभाष चंद्र बोस जी ने बनाया था। इसके बाद फ्रेंड बात करते हैं आगे 2006 की। सन 2006 में इंग्लैंड फुटबॉल टीम के कप्तान डेविड बेखम ने अपना पद छोड़ दिया था। मैं बता दूं फ्रेंड्स कि डेविड रॉबर्ट जोसेफ बेखम एक अंग्रेज फुटबॉल खिलाड़ी हैं जो फिलहाल American major league soccer club Los Angeles Galaxy और इंग्लैंड के राष्ट्रीय टीम के लिए मिडफील्डर संयुक्त राज्य अमेरिका मिडफील्ड में खेलते हैं। फ्रेंड्स, इसके बाद आते हैं 2 जुलाई को जन्मे हुए व्यक्तियों के बारे में। तो फ्रेंड्स बता दूं कि सन 1948 में आलोक धनवा नाम के प्रसिद्ध जनकवि का जन्म हुआ था। फ्रेंड्स, इनके बारे में बताऊं तो इनका जन्म 1948 ईस्वी में मुंगेर बिहार में हुआ। वे हिंदी के उन बड़े कवियों में से हैं जिन्होंने 70 के दशक में कविता को एक नई पहचान दी। उनका जो पहला संग्रह है वो है दुनिया रोज बनती है, जो कि जन जन में लोकप्रिय है। तो फ्रेंड्स, ये फैक्ट्स रहे आज के, जो एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। उसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.